नमस्ते दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल फैंडसी दुनिया में दोस्तों वीडियो में हम लोग इंडेप्थ में अनलाइसीज करेंगे आइसल ओफ मैन वोसेज ग्रीस के बीच जो होगा फॉस्ट एलिमिनेटर ग्रूप ए का युरूपेन किकेट चैंपेंशिप में इंडेप्थ हम लोग दोस्तों वीडियो में दोनों ही टीम के बारे में कम्पलीट डिटेल्स एनलाइसीज प्रोवाइट करने वाले गाइस आप अगर वीडियो अच्छे से ध्यान से अंतक देखते हो तो इस मैच के रिलेटेट सभी अपडेट्स आपको मिल जाएंगे वीडियो में ताकि आप एक बेटर टीम खुद क्रियेट कर पाओ दोस्तों अपने से बट मैं इस मैच का फाइनल कवरेज और नेक्स मैच इसके अपडेट्स टिमो टीम आपके साथ शेयर करने वाला हूँ टेलिग्राम चैनल दोस्तों आपको जॉइन होना है टेलिग्राम जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्किप्षन और कॉमेंस सेक्शन में आपको मिल जाएंगे लिंक पर आपको प्रेश करना है और रिडिरेक्ट होना है दोस्तों टेलिग्राम चैनल आते इस मैच के अनलाइसिस पॉइंट में आईसेल ओफ मैन वोसिस ग्रीस के बीच होगा ये मैच तीन बजे मैच इंडे टैम स्टार्ट होगा और होगा फर्स्ट एलिमिनेटर मतलब दोनों डिम अपना हंडेड परसंट देंगे इससे पहले जब इन दोनों के बीच हेड़ टो एडवा था आईसेल ओफ मैन 107 रन बनाया था दोस्तों आईसल ओफ मैन से सबसे ज्यादा रन बनाये थे क्रिस्टियन वेबस्टार टू डाउन बैटिंग करते हुए और एस इस इसल ट्विंटी थ्री ओली वेबस्टार ने बनाया था चेस करते हुए दोस्तों 81 तक पहुच पाया ग्रीस और टैफिनिटली आईसल ओफ मैन मुझे थोड़े बहुत बेटल लगते हैं ग्रीस से ब इनसे पोबुबल बैटिंग ओडर में ओपेन करेंगे ओली वेबस्टार देखो हर मैच में इसने स्टार्ट निकाला है तो टीम में तो इनको रखना बनता है दोस्तों मैं भी रखूंगा शायद कैप वीसी प्रिफरेंस ना दू बट अगर हिट और मिस रेशियो देखोग 12-40-28-0 दोस्तों मैंने इसको फर्स्ट मैच में लिया था उस मैच में बंदे ने जीरो रन बनाया था उसके बाद से हर मैच में बंदे ने दोस्तों बैटिंग से अच्छा गासा पॉइंस दिया है तो यह मेरा पनूती है शायद मैं नहीं लो सैम बार्ड ने जेफिनिटल इग्नोर करूंगा जो पुरोस मस्ट पिक प्लियर है स्पेशली लेफटाम ओफडोक्स नहीं यह लेफटाम मीडियम कराता है जो पुरोस ठीक है यह डेफिनिटली दोस्तों आपके लिए मस्ट पीक होना चाहिए बड जो ग्रैंड ली केलना चाहते हो वह सैकेंड इनिंग इनिंग से ज्यादा पॉइंस देगा नहीं सैकेंड इनिंग में एक हाई पॉसिबिलिटे से आइसे लॉप मैं अगर चेस करा गया इजीली इसीली तो दोस्तों इसका ज्यादा कुछ खास परफोमेंस आएगा नहीं उपर से ग्रीस में एक लेफट एंडड बैटर है और य बहुत जादा पिटाई उससे आगे भी बहुत जादा पिटाई हुआ था इक ही मैच में इंफेक्ट इंडों ने दो यह निकाला था फ्रिजर क्लक ने एक मैच में दो बर में 55 कंसीट करने के बाद लास्ट में बालिंग इंसकोर दिया नहीं गया स्पैंसर क्लक का भी सिफ एक मैच में पिटाई नहीं खाया था अगेंच ग्रिस बाकी हर मैंस में पिटाई कहा आया और अगेंच ग्रिस दोस्तों क्रीस लांक arguably करेंग अभर बॉल नहीं परना कीं तो घैलर नो सर्जिस्ट करूंगा कि टिम में रखके चल सकते हो थीक है अब आता हमें आपिड के रिकॉर्ड रिवीव कर सकते ऊओ कुछ भी ब्लियर होता है डोस्तों यहां पे रिव्यू करना नेतर नाइस फिलालय नहीं नहीं कर रहा हूँ तो ठिकनल नाइस परेंज कर यह लेना थे कर में एदर कर सकता है अटारा मस्त्रेंट अहुश्य कुलारस नयाहा है मतलब कुछ भी Christian Webster 6 match में 184 average में दोस्तों टॉप order में प्रोमेशन हो सकता है opening के लिए Christian Webster आ सकते हैं इस match में एक मुझे possibilities दिख रहा है ब्रीस से analysis में तीनों match आनने के पार फाइनल इनों ने विन किया था और विन किया था अगेंस्ट विकेस टीम चेक रिपबलिक के दोस्तों कासीर अमीन उस वीनिंग में बहुत बरा रोल था इनका कासीर अमीन बहुत ही अच्छे सब बनाएगा मैं अलग नहीं हूँ दोस्तों बट एक ही मैं आपको बात बोलूगा अगर यह चल गया स्पिशली चेजिंग के टाइम पे सो रन के चेस कर रहा है वैसे में कसी रमीन चल गया दोस्तों तो यह मैंस निकाल के चला जाएगा इससलिए मैं बता रहा हूं कोई साथ देने वाला इस टीम में है नहीं अमर प्रीट सिंग ने लाश मच में दो ओवर डाला 21 रन कंसीड क्या शायद यह फिर से आपको दो ओवर करते हुए दिख्या और बैटिंसे भी कुछ पॉइंस तो यह आपके लिए डिफेंशल पीक बन सकते है अंडाउटेड ल на के लिएक नोट म सिननान खान मस्त है प्लिया रहें दोस्तों इस टीम के पास दो ही ढंका प्लयरे के लिए बाण निकाला रहें लास स्च में दो हीर निकाला था दोस्तों वर अगर ऑन वर सके बिए बीसस्ट्र चैनल ऑ mniej स्लाइटी और से एक हमें इस बोड़ा रिद्ट असरार आमिद बॉल पर्स्ट हुआ तो इनके पास ठीक है तो यह प्ले में आ सकते हैं और अगर प्ले में आ गया दोस्तो तो अब के लिए अच्छा पॉइंस गैदर करके दे देंगे दोस्तो अगले ऑप्शन ओपिणिंग बॉलिंग कौन कराएगा इस तीम से असरार कराए सिरीज से पहले का रिकॉर्ड है अमरप्रीज सिंग महमी उतने बुरे बैटर नहीं है अगर यह ओपिन कल लेता है जोस्तो आपके लिए पॉइंस गैदर कर सकता है जिसकी मैंने आपको बताया सी हुए इस टार एक हुआ डिफेंशल प्लियर ऑपोनेंस से वह से ही जोस्तो चॉइस है बेस्ट कैप्टेन पिक रहेंगे पास्ट रिकॉर्ड भी प्रॉमिडेंट है टिम में रख लेना असला महमत कभी अता पता नहीं होता है कभी बैटिंग कर लेते है वन डॉब डॉब करने वाला प्लियर है और कुछ नहीं और अस्रार हमेंद बॉल फस है गयलान इस बॉल फस्स है यह असरा रन गेलान इसको बॉल फस्स में ज़रू ट्राइ करूँगा क्योंकि इनका नेक है विकेट लॉस करने का और विकेट लॉस किया और इन्हों ने विकेट ग्रैब किया तो हमारे लिए अच्छा कासा बड़ा सारा डिफेंशिल पीक बन सकते हैं दो अब तक वीडियो को लाइक निए दोस्तों एक लइक लैक बन्दा है लाइक कर देण आपने दोस्तों के साथ वीडियो को शियर करो और अगले दिन से ग्रूप बीका एक्स्क्लूसिफ कफ़रेज के लिए टेलिitionally जुचा एनक पको मिल जाएंगे चलते है दोस्तों में खेलते हैं दोस्तों फिलाल मैंने रख लिया अमर्पित सेंग मेहमी अच्छे चॉइस है सियो एपस्टेट इस मैंच में टॉप में आ सकता है रख सकते हो बट इतने सारा प्लियर अगर मैं यहां से ले लिया तो यहां से मैं क्या लूँगा क्यों अमिन मस्ट फिक प्लियर बन जा रहा है तो उनके साथ है स्टीक रहना सही होगा ठीक है यहां पे कोई बहुत जादा मुझे डिफरेंशल प्लियर बोद कंडिशन में और बोद पीम से दिख नहीं रहा है जो कैप्टेन बनेंगे जो कैप्टेन बनना चाहिए कसी रमीन सब बना रहा है तो यह मेरे टिम का भी कैप्टेन अब वाइस कैप्टेन में थोरा सा ट्रिक यूज कर सकते हो आप चंदा ओली वेपस्टेर के साथ जा रहा है मुझे मना तो नहीं है दोस्तो अच्छे चोईस है ओली वेपस्टेर बट एक प्लियर है जो इस मैच में अच्छा पफोमेंस दे स सकता है सिनान खान हार दोस्तों हिट डाट एक बॉलर है और कम्प्लीटली यह मैच सिनान वर्सेस ओली वेपस्टेर है क्योंकि और सिनान अपना दो डालेगा पावर प्ले में तो यहां पे इनको इक मिलने के ना एक पॉसिबलीटिस निकल के आ रहा है यूस दिस आप बैक इस ओपनेंस सिनान खान एस विसी लेगे आएंगे अल दोस्तों अगेंस्ट ओली वेपस्टर तो यह एक रिस्क होगा बट यह रिस्क वोर्थ हो सकता है जे बुरोस बॉलिंग कराएगा बट जे बुरोस लेफ्ट एंडेड है लेफ टाम मीडियम कराएगा और अगेंस्ट स्लेफ टेंडेड बैटर कसी रमीन वही प्रॉबलम है क्योंकि इनका बॉल अंदर आएगा और यह बड़े-बड़े शॉर्स रमारते है दोस्तों बैट गुमाते है बहुत जोर का तो यह लपिटे में आ सकते है और जे बुरोस इस मैच में फ्लॉप भी हो सकता है completely even negative point के स फिलाल गाइस यह रहेगा coverage इस मैच का इस मैच के related कुछ भी और अपडेट वा निक्स मैच के coverage डेमो टिम शेयर होगा आपके साथ टेलीग्राम पे दोस्तों जुन्ना है आपको टेलीग्राम जिसका लिंक वीडियो के description and comment section में आपको मिल जाएंगे thank you दोस्तों मिलते है मै